हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच यहाँ पे जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का सुपर एट का मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके लिए फिर से फ्री Giveaway रखा गया। एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आपको आंसर करना और आप फ्री में अमाउंट विन कर सकते हो। वो क्वेश्चन मैं वीडियो में आगे पूछने वाला हूँ, इसलिए वीडियो से जुड़े रहना। इस वीडियो में एक तो आपको स्मॉल लीग की टीम मिलेगी, प्लस ग्रैंड लीग की आपको यहाँ पे पाँच टीम यहाँ मिलने वाले, प्लस छः टीम यहाँ मिलेंगी। टोटल ग्यारह, दस से ग्यारह ग्रैंड लीग की टीम मिलने वाली, plus weather news, pitch report, कौन सी टीम स्ट्रांग रही, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस आपके साथ यहाँ बाई की पिक्स शेयर करने वाले हैं। और अगर आपको लॉन्ग टर्म में हमारी तरह ऐसे लाखों में अर्निंग करनी है, विनिंग करनी है, ऐसी ऐप चाहिए जिसमें टी डी एस और जी एस टी आप दोनों बचाना चाहते हो, तो आपको हमारा Telegram channel ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको हमारा Telegram channel ज्वाइन कैसे करना है वो ध्यान से सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। देखो, मैं यहाँ पे आपको अपने एक वीडियो का एग्जांपल देके समझा रहा हूँ। ये मेरे मैंने रिसेंटली आपके लिए दो तीन महीने पहले एक ग्रैंड लीग के ऊपर वीडियो बनाई थी, और सॉरी इन्वेस्टमेंट के ऊपर, इन्वेस्टमेंट करनी कैसे होती है, तो उसका एग्जाम्पल देके बता रहा हूँ कि हर वीडियो के नीचे जैसे आप यहाँ पे आ, कमेंट होता है हर वीडियो के नीचे, जो आप हमारी वीडियो देख रहे हो उसके नीचे भी आपको कमेंट सेक्शन मिलेगा जहाँ पे आप कमेंट करते हो। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर हमेशा आपको एक ब्लू कलर का Telegram channel का लिंक दिखाई देगा जिस पर टेलीग्राम लिखा होगा। जैसे आप इस ब्लू कलर के Telegram channel के लिंक पे क्लिक करोगे हमारा Telegram चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना है। तो इस प्रोसेस के थ्रू आप हमारे टेलीग्राम के रियल और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ जाओ, क्योंकि Fantasy Doctor के नाम से बहुत सारे फेक चैनल है जो आपसे पैसे चार्ज करेंगे। इससे हमारे आपके रियल चैनल के साथ जुड़ जाओगे जो कि बिल्कुल फ्री है। बिंदास जाके ज्वाइन करो, एटलीस्ट एक महीने से जुड़ोगे तो अपने वॉलेट में आप प्रॉफिट देखोगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना जरूरी है। देखो Giveaway का क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनना। आपको बताना है यहाँ पे कि रोहित, कोहली और पंत इंडिया के टॉप थ्री बैट्समैन टोटल कितने रन करने वाले हैं, आपको तीनों का बताना। तो तीनों का टोटल आपको बताना है। प्राइस थ्री हंड्रेड का रहेगा, मैक्सिमम आप एक कमेंट कर सकते हो। और कंडीशन ये है कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करके जाना, और कमेंट ये है कि आपको hashtag I N D versus B A N लिखना है। विनर देखो तीन है, हंड्रेड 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 है, ये आपको विनर का डिस्ट्रीब्यूशन रहने वाला। और तीन से ज़्यादा विनर है तो टाइमिंग के अकॉर्डिंग जिसका क्लैश पहले होगा वो विनर माना जाए, मतलब क्लैश के अकॉर्डिंग जिसका टाइमिंग के अकॉर्डिंग आंसर पहले होगा विनर माना जाएगा। एडिटेड आंसर बिल्कुल अलाउड नहीं है, मल्टीपल आईडी से आप कमेंट करना भी अलाउड नहीं है। तो इन कंडीशन को आपको फॉलो करना है गिव में पार्टिसिपेट करने से पहले। बाकी देखो वेन्यू जो है वो यहाँ पे sir Vivian Richards stadium North Sound Antigua में मैच है। वेदर जो है वो ओनली टेन परसेंट रेन थ्रेट है, रेन की कोई ज़्यादा इशू नहीं है, होगा अभी तक पासिंग शावर है, आएगी और चले जाएगी। इन्वेस्टमेंट जो है गुड करके चल सकते हो। पैटर्न जो है नाइन्टी टेन रहेगा, मतलब जितना भी इस मैच में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो उसका नाइन्टी परसेंट आपको टेन प्लस वन में करना है, बाकी बचा हुआ रेस्ट आपको सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में करके चलना है। तो ये इन्वेस्टमेंट का पैटर्न रहेगा इस मैच।
अब जो हमारे रेगुलर यूजर्स इसको फॉलो करते हो डेफिनेटली आप ज़्यादा लॉस लोगे नहीं और प्रॉफिट में आप डेफिनेटली निकलोगे। तो आपको इन्वेस्टमेंट पैटर्न पता होना बहुत ज़रूरी है। जो नए यूज़र्स है वो जुड़े रहिए और आगे समझ जाएंगे। टीम देखो कौन सी विन करेगी, डेफिनेटली इंडिया फेवरेट रहने वाली है और इंडिया आई थिंक बहुत ही सौ साल में या दो बार होगा कि ऐसे मैं मान सकता हूँ कि एक बड़े इवेंट में बांग्लादेश जैसी टीम इंडिया को हरा दे। फॉर्मेट है टी ट्वेंटी, अगर बात की जाए तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड स्कोर देखो, इंडिया अगर पहले बैटिंग करते मुझे लगता है कि वन एट्टी प्लस रहेगा और अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करती तो डेढ़ सौ के नीचे आप स्कोर को एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाकी टाइमिंग जो है वो इंडिया अकॉर्डिंग मॉर्निंग जो आठ बजे इवनिंग में मैच है और जो वहाँ का लोकल टाइम है वहाँ पे साढ़े दस बजे मॉर्निंग में मैच स्टार्ट हो जाएगा। तो ये डे मैच है, सुबह का मैच है, तो मतलब ड्यू का कोई दिक्कत नहीं और नाइट की कोई दिक्कत ही होने वाली नहीं है। Pitch Report देखो, बैलेंस पिच है, बट यहाँ पे बॉलर को बड़ा असिस्ट करता है। अभी तक हमने देखे कि इस ग्राउंड पे छः मैच हो चुके हैं, जिसमें से दो मैचेस में जो कि एक थोड़ी वीक टीम थी नामीबिया और ओमान, तो उनके जो स्कोर रहे थे वो फिफ्टी फिफ्टी के आसपास रहे थे। बाकी दो मैच इसमें डेढ़ सौ, एक सौ बाईस रहे थे दस दस ओवर के मैच में, जिसमें इंग्लैंड और नामीबिया का मैच हुआ था। और लास्ट दो मैच में एक सौ नब्बे जिसमें अफ्रीका ने किए थे यूएसए के अगेंस्ट, और एक सौ चालीस कल ही यहाँ पे करा, आ, बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बांग्लादेश ने। तो देखोगे तो एक ऐसा ग्राउंड है जहाँ पे बैट्समैन के लिए है, आ, बैलेंस ग्राउंड है। बैट्समैन अगर अच्छा खेलते हैं टेक्निक से तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं, आ, जैसे कि आपने एंड्रिस गाउस को देखा होगा। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे बॉलर्स के लिए भी है, और यहाँ पे ख़ास बात यह है कि स्पिनर्स को बहुत टर्न मिलते हैं यहाँ पे, और फास्ट बॉलर के लिए भी इसलिए हेल्प है इस ग्राउंड में क्योंकि यहाँ पे थोड़ी अनइवन बाउंस है, कभी बॉल नीचे रहती है ज़्यादा और कभी बॉल को एक्स्ट्रा बाउंस मिलती है, तो इसलिए यहाँ पे एक बैलेंस ग्राउंड है। अगर देखा जाए तो बॉलर बैट्समैन दोनों के लिए कुछ ना कुछ है। अगर बात किया तो यहाँ पे टोटल छः मैच जो है जिसमें टोटल 58 विकेट सो फार गिर चुके हैं, जिसमें से अगर आप देखोगे तो स्पिनर्स ने 20 विकेट लिए और 38 विकेट जो लिए वो फास्ट बॉलर्स ने लिए। तो फास्ट बॉलर ने कंपैरेटिवली डोमिनेट ज़्यादा किया है, बट फिर भी अगर आधे विकेट स्पिनर्स ने लिए समझ सकते हो कि मिडिल ओवर में आके स्पिनर्स ही विकेट निकाल रहे हैं। आप स्पिनर्स को एलिमिनेट नहीं कर सकते हो, वन थर्ड विकेट स्पिनर्स के हैं। एग्जैक्ट Pitch Report मैं आपको आफ्टर आवर्स टेलीग्राम पे दूंगा कि कौन सी पिच में होने वाला है, क्या रिपोर्ट रहेगी, वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। टॉस का जो रिजल्ट रहेगा, मुझे लगता है टीम को पहले टॉस जीत के बॉलिंग करनी चाहिए। इसके पीछे रीज़न ये है कि अभी तक इस टूर्नामेंट में छः मैच जो है जिसमें से दो बार जो बैटिंग पहले करने वाली टीम ने जीता, बाकी चार बार बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है। हेड टू हेड में हिस्ट्री में आज तक बांग्लादेश और इंडिया की टीम वैसे ऑल ओवर देखा जाए तो तेरह बार आमने सामने एक आईसीसी इवेंट में भिड़ी है, जिसमें से एक ही बार बांग्लादेश ने जीता, वो भी आई थिंक दो हज़ार सात में जीता था। और बाकी बारह बार इंडिया ने जीता। But T twenty world cup के बारे में अगर बात किया तो इंडिया और बांग्लादेश आई थिंक आज तक चार बार भिड़े और चारों के चारों बार इंडिया ने विन करा है। बाकी ये बुलेट पॉइंट्स है जिसमें अगर बात किया तो लिटन दास जो लास्ट टाइम फिफ्टी स्कोर किया था एक वर्ल्ड कप में, वो इंडिया के अगेंस्ट किया था दो हज़ार बाईस का, जो आपको याद है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था।
उसमें लिटन दास ने हाफ सेंचुरी की थी इंडिया अगेंस्ट, और तो यहाँ पे हो सकता है कि फिर दोबारा क्या पता स्कोर कर जाए, बट रिसेंट फॉर्म है वो लिटन दास की उतनी अच्छी चल नहीं रही, उस टाइम बुमराह नहीं था तो इसलिए भी हाफ सेंचुरी होगी। इस टाइम बुमराह है तो बुमराह के सामने मुझे लगता है कि उतना ज़्यादा देर टिक नहीं पाएगा। बाकी यहाँ पे है तंजीद हसन, तंजीद हसन जो कि अभी रिसेंट इस वर्ल्ड कप में जो फिफ्टी फिफ्टी ओवर का वर्ल्ड कप रहा था 2023 में उसने हाफ सेंचुरी की थी इंडिया अगेंस्ट। यंग प्लेयर है, टैलेंटेड प्लेयर है, अभी तक इस वर्ल्ड कप में कुछ खास इनिंग खेली नहीं, बट इस पर कैपेबिलिटी ज़रूर है। तो ग्रैंड लीग या मिनी ग्रैंड लीग में जरूर कंसीडर करना। बाकी है तंजीद हसन शाकिब, अभी तक इसने आठ विकेट लिए इस सीज़न वर्ल्ड कप में, जिसमें तिहत्तर बॉल के अंदर राइट हैंड बैट्समैन के, तो मतलब अगर आप सेवेंटी थ्री बॉल को एट से डिवाइड करोगे तो हर <clears throat> नौ बॉल के अंदर एक बार ही राइट हैंड बैट्समैन को आउट करता है। इसलिए पावर प्ले में थोड़ा जो इंडिया को डर है वो रहेगा यहाँ पे तंजीम हसन शाकिब को से। Rohit loves to play against Bangladesh in world cup, मतलब वर्ल्ड कप जैसे एक बड़े स्टेज में रोहित शर्मा को डेफिनेटली खेलना बहुत पसंद है। अगर बात की जाए तो यहाँ पे बांग्लादेश के अगेंस्ट शाकिब अल हसन के बारे में अगर बात किया है तो यहाँ पे शाकिब अल हसन और तन, तस्कीन अहमद, ये दो प्लेयर जो ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में आउट नहीं किया है, तो इसलिए रोहित शर्मा को इन दोनों से दिक्कत नहीं, दिक्कत जो है वो दो प्लेयर से है। पहला है सबसे ज़्यादा दिक्कत है मुस्तफ़िजुर से, बट रोहित शर्मा का जो रिकॉर्ड है मुस्तफ़िजुर के अगेंस्ट भी अच्छा, बट जो एक चीज़ है जो रोहित शर्मा के अगेंस्ट जाती है वो है कि रोहित शर्मा एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट बहुत स्ट्रगल करता है। इसी वर्ल्ड कप में उठा लो तीन बार तो एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ने आउट कर दिया, नेत्रावलकर ने कर दिया, और लास्ट मैच में फ़ारूकी ने करा, उससे पहले अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान के अगेंस्ट शाहीन अफरीदी ने करा। तो थोड़ा जो है रोहित शर्मा का लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, और लास्ट बीस इनिंग में आई थिंक दस बार Rohit left arm fast bowler के अगेंस्ट आउट हो चुका है। और ये सिर्फ रोहित की स्टोरी नहीं है, रोहित तो चलो बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड खराब है लेफ्ट आर्म फास्ट के अगेंस्ट, बट इंडिया की अगर टीम उठा के देखोगे तो इंडिया की टीम का भी जो रिकॉर्ड है वो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है। इंडिया के टॉप टाइम फास्ट जो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ने आउट किए इकतीस, मतलब अगर आप देखोगे दो हज़ार बाईस के बाद किसी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ने इंडिया के बैट्समैन को चौंतीस बार आउट किया। अगर आप कल वाला इसमें इंक्लूड नहीं है फारूकी, तीन विकेट फारूकी ने निकालते कल वाले मैच में। तो मुझे लगता है कि इसके अकॉर्डिंग देखा जाए अगर बांग्लादेश पहले बॉलिंग करते तो मुस्तफ़िजुर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया के अगेंस्ट। तो ये बुलेट पॉइंट्स आपको ध्यान रख के चलने हैं। टोटल अभी तक इस ग्राउंड पे बारह इंटरनेशनल मैच है, जिसमें छः बार पहले बैटिंग तो छः बार बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने मैच जीता है। टोटल बारह मैच जो है जिसमें से आठ बार डेढ़ सौ के नीचे स्कोर रहा है, दो बार डेढ़ सौ से वन सेवेंटी के बीच में स्कोर रहा है, एक बार एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में गया और एक बार ही एक सौ नब्बे के ऊपर गया, जो भी रिसेंट यूएसए और साउथ अफ्रीका का मैच हुआ था। जनरली यहाँ पे उतना हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है, जनरली देखने को मिलता नहीं, बट इस वर्ल्ड कप में फिर भी देखोगे तो लास्ट कुछ मैच में स्कोर अच्छे बने हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे डेढ़ सौ रहता है, बाकी हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड पे भी रिसेंटली अफ्रीका ही नहीं बनाया एक सौ चौरानवे, कभी भी इस ग्राउंड पे दो सौ के ऊपर स्कोर नहीं गया है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे ओमान का इसी वर्ल्ड कप में आया, हाईएस्ट रन चाहिए एक सौ तिरपन पे तीन है स्कॉटलैंड का, आई थिंक इसी अभी वर्ल्ड कप में आया है नामीबिया के अगेंस्ट। एवरेज रन पर विकेट है ट्वेंटी, मतलब इस ग्राउंड पे अगर आपने डेढ़ सौ बना दी तो चेस करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ध्यान रख के चलना।
एवरेज रन पर विकेट है यहाँ पे ट्वेंटी, और अगर बात किया तो एवरेज रन पर ओवर है यहाँ पे सेवन पॉइंट ज़ीरो, मतलब हर ओवर में अगर बात किया सेवन के एवरेज से रन बनते हैं, अगर बीस ओवर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो एक सौ चालीस आपका एवरेज स्कोर आता है। और अगर बात किया है तो एवरेज रन पर विकेट ट्वेंटी, मतलब हर बीस रन के बाद ऑन एन एवरेज यहाँ एक विकेट गिरने को भी गिर जाती है। मेरे को बाई की दो पिक रहेंगे फिलहाल, बाकी मैं आपको ऑफ जो होंगे वो टेलीग्राम पे आफ्टर टॉस बता ही दूंगा, जैसे कि कल मैंने आपको एक ध्यान से सुनना दो। देखो ये बाई सेल के बारे में अगर बात किया है तो यहाँ पे सबसे पहले आते हैं। देखो कल मैंने आपको बताया था टेलीग्राम पे कि आप यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ वाले मैच में अब दिक्कत ये होगी मुझे और बाई करना था, मैं तो सोच रहा था कि मैं हज़ार हज़ार क्वान्टिटी बाई कर लूँ, और मैंने आपको कहा भी था जाके फटाफट से बाय कर लो। मैंने यहाँ पे रहमार्क और संजीवनी दोनों बाय करवाए, दोनों ने अच्छा पॉइंट दिए, बट दिक्कत मेरे से हो गया, आपको बताया जैसी मैंने तो सबने बाय कर लिया और ये ओवर बॉट हो गया, जिसके कारण मैं ज़्यादा बाय नहीं कर पाया। तो मैंने प्रायोरिटी आपको दी है, अदरवाइज़ मैं अगर चाहता तो हज़ार हज़ार क्वान्टिटी एटलीस्ट बाय कर सकता था, बट जैसे आपको बताया तो हमारे सारे यूज़र्स ने इसको बाय करके ओवर स्टॉक करके अच्छा प्रॉफिट कमाया। तो यार अब मैं आपको जितना कोशिश होता है मैं कहीं ना कहीं से प्रॉफिट बनाने की कोशिश करता हूँ, आपको बताने की कोशिश करता हूँ। अब जो मुझे फॉलो करते हैं भाई उनकी बात अलग है, वो प्रॉफिट में रहते होंगे, और जो नहीं करते फॉलो फिर मैं उनको कुछ कह नहीं सकता। स्टिल अगर आप वीडियो को अगर अच्छी लगती है लाइक नहीं करते तो डेफिनेटली आप एक जेम ऑफ द पर्सन को मिस करोगे, क्योंकि आ, मैं हमेशा आपको कोशिश करता हूँ कि आपका प्रॉफिट कहीं से कहीं निकालो, चाहे मैं बाद में अपने आपको प्रायोरिटी दूँ, पर आपको हमेशा पहले ज़रूर बताता हूँ। अब इंडिया वाले मैच में अगर बात किया तो यहाँ पे आते हैं, मैंने बोला कि इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगी तो मुझे लगता है फिज अगर बॉलिंग करेगा, चार ओवर कंप्लीट करेगा, दो विकेट भी लेगा तो आपको तेरह रुपये पर शेयर का प्रॉफिट होगा। इंडिया अगर पहले बैटिंग करते हो उस सिनेरियो में हार्दिक भी अच्छा ऑप्शन है, अगर हार्दिक की बैटिंग आती है बीस पच्चीस भी कर जाए और एक विकेट या एक आधा कैच भी ले जाए तो आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। बाकी कुलदीप भी एक अच्छा ऑप्शन है, कुलदीप भी नजरें रख सकते हो। तो काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन इंडिया के पास है। तो मैं आपको सिनेरियो बता चुका हूँ कब किसको बाय किसको सेल करना है। अब जिसको नहीं पता, जो नए हैं वो समझ जाओ इसके ऊपर मैंने फुल एक्सप्लेनेशन वीडियो बनाई हुई है, इसको खेलना कैसे है। तो टेलीग्राम जब चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ इस ऐप का लिंक आपको जरूर मिल जाएगा और इसकी एक वीडियो मिल जाएगी जिसको आप देख के पूरा समझ जाओगे। तो ये सबसे खास बात है यार, इस ऐप पे आप साइड बाय साइड बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हो। चार साल पुरानी ऐप है, जीएसटी फ्री ऐप है, टीडीएस भी अगर आप वापस ऐड करोगे तो आपका थर्टी परसेंट तक कैशबैक मिल जाता है। तो बहुत अच्छी ऐप है, आप जरूर खेल सकते हो अगर आपको लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट कमाना है। अब देखो इंडिया के बारे में अगर बात किया जाए तो चार मैच खेली, तो कनाडा वाला मैच इंडिया का जो था वो वॉश आउट हो गया था, चार में से चार मैच जीते, अभी तक अनबीटन रही है इंडिया इस वर्ल्ड कप में। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो है इसमें रोहित शर्मा अगर बात करें तो रोहित शर्मा ने अभी तक वर्ल्ड आईपीएल उतना अच्छा रहा नहीं है, सिर्फ एक आधी इनिंग्स को छोड़ के उस तरीके से देखो तो वर्ल्ड कप उतना अच्छा रहा नहीं है। अब पहला मैच आयरलैंड का हटा दो, आयरलैंड वाले मैच भी अगर आप देखोगे तो अडायर की बॉल पे स्लिप में कैच छूटी थी, उसके बाद रोहित ने रन मारे थे चार या पाँच रन पे आई थिंक रोहित था उस टाइम पे। तो रोहित का ये वर्ल्ड कप उतना अच्छा जा नहीं रहा और सामने अगर एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर आ जाए तो थोड़ी दिक्कत और हो जाती है। बट रोहित का जो रिकॉर्ड है बांग्लादेश के अगेंस्ट बहुत अच्छा है, तो खेलना पसंद करता है एक बड़े इवेंट में। दो हज़ार पंद्रह का सेमीफाइनल याद करोगे तो रोहित ने सेंचुरी की थी, एशिया कप वगैरह याद करो तो रोहित ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया बांग्लादेश के अगेंस्ट। तो एक अच्छा मौका है कि अपनी एक पसंदीदा टीम के अगेंस्ट अपनी फॉर्म को वापस लाने का, ताकि विराट कोहली तो अगर देखो तो यार आईपीएल अब क्वेश्चन ये उठ रहे हैं कि ओपन करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए, बट दिक्कत ये है कि as an opener Virat Kohli ने आरसीबी के लिए भी खेला था तो वहाँ तो अच्छा परफॉर्म किया था, बट रिसेंट फॉर्म इतनी अच्छी जा नहीं रही है। बट उम्मीद करते बड़ा प्लेयर एक बड़े मैच में टीम के लिए वापसी करेंगे। और अगर बात किया तो इतना अच्छा वर्ल्ड कप जाने है, इसलिए कैप्टन और कैप्टनसी के लिए विराट कोहली इतना अच्छा ऑप्शन है, बट आप इस टीम से मिस नहीं कर सकते क्योंकि ऐसे प्लेयर है बड़े, एक दो अच्छे शॉट्स लग जाए तो पूरा कॉन्फिडेंस वापस आ जाता है। तो टीम में जरूर लेके जाएंगे, पर कैप्टनसी कैप्टनसी के लिए उतना अच्छा नहीं। और यही प्लेयर है जिसने लास्ट दो आईपीएल उठाओ या चाहे वर्ल्ड कप उठाओ, फिफ्टी फिफ्टी ओवर्स का हाईएस्ट रन गेटर है। पंत को तो मिस करने का चांस नहीं, एक तो विकेट कीपर हर मैच में तीन चार कैचेस तो मिल ही रही है, तो वहाँ के तीस चालीस पॉइंट तो वैसे ही बन रहे हैं, बाकी बैटिंग में बीस पच्चीस भी कर रहा है, साठ सत्तर पॉइंट तो पंत दे के जा रहा है। तो इसलिए वाइस कैप्टन भी थोड़ा करना चाहो तो पंत के साथ जा सकते हो। सूर्या के बारे में अगर और पंत अगर देखें तो एक फियरलेस क्रिकेट खेल रहा है जिसमें पंत का मैं बोलूँगा लक भी अच्छा है। लास्ट मैच में अगर देखोगे नवीन ने कैच छोड़ी थी, बट उसको बड़े इनिंग में कन्वर्ट जरूर नहीं कर पाया। उससे पहले भी पाकिस्तान के अगेंस्ट तीन दो तीन कैचेज छूटी थी, तो आ, मतलब एज पे खेल रहा है कि मतलब आउट या फिर बाउंड्री, इस तरीके से पंत अपनी इनिंग को बिल्ड कर रहा है। सूर्य ने बता दिया कि भाई ये बड़ा प्लेयर क्यों है, इंडिया को जब जरूरत पड़ी तो भाई टीम के परफॉर्म करा। और नंबर वन टी ट्वेंटी बैट्समैन ऐसी नहीं है, आईपीएल भी बड़ा अच्छा रहा था। जहाँ पे थोड़ी छोटी बाउंड्री रहेगी और हल्की सी बैटिंग के लिए बेस्ट रहेगी ना पिच, वहाँ पे सूर्य अच्छा परफॉर्म करके देगा, तो लेके जा सकते हो अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। तो टॉप फोर इंपॉर्टेंट। बाकी दुबे पे तो क्वेश्चन उठ रहे हैं कि भाई ये बंदा जिसके लिए लाए थे कि मिडल ओवर में लंबे छक्के लगा के दे, बट वो कर नहीं पा रहा और थोड़ा स्ट्रगल भी चल रहा है। ये स्ट्रगल अभी से नहीं, आईपीएल के लास्ट पाँच छः मैचेस से चल रहा है जब से इसका वर्ल्ड कप में सिलेक्शन हुआ है। तो इंडिया को आई सोचने की जरूरत है, यहाँ तो एक ओपनर एक्स्ट्रा खिला के विराट कोहली को फर्स्ट डाउन लाओ या यशस्वी जायसवाल को लेके आओ, तो ये चीज़ हो सकती है टीम के पास। देखते हैं टीम क्या प्रेफर करती है। बाकी ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूँगा क्योंकि दुबे से बॉलिंग के चांसेस तो ना के बराबर है, बैटिंग से तो वैसी फॉर्म में नहीं है। पांड्या अगर इंडिया पहले बैटिंग करते कैप्टन कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन रहने वाला है क्योंकि आपको दो से तीन ओवर तो एटलीस्ट करके देगा ही देगा। प्लस बैटिंग से भी जिस तरीके से वर्ल्ड कप बेकार गया था उस तरीके से, तो सॉरी वर्ल्ड कप नहीं आईपीएल बेकार गया था, बट इस वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस किया था। प्रैक्टिस मैच उठा के देखो, ये प्रैक्टिस मैच हुआ था जिसमें चालीस रन मारे थे पांड्या ने बांग्लादेश के अगेंस्ट ही, और पंत ने भी प्रैक्टिस मैच में फिफ्टी थ्री किए थे बांग्लादेश के अगेंस्ट। तो वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन है। आप जडेजा को लेना जरूर चाहता हूँ, बट दिक्कत यह है कि अक्षर पटेल भी है, तो होता क्या है कि अक्षर पटेल को टीम थोड़ा ज़्यादा प्रेफर कर रही है और बैटिंग बॉर्डर में भी टीम जडेजा से पहले कई बार अक्षर पटेल को ऊपर प्रमोट करती है, जैसे पाकिस्तान के अगेंस्ट किया था जब इंडिया को लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन खिलाना पड़ता है। तो यहाँ पे अगर जडेजा और अक्षर में से किसी एक को लेना तो मुझे लगता है कि रिसेंट फॉर्म और जो रिसेंट कंट्रोल बॉलिंग का जो नज़र आ रहा है अच्छा वो अक्षर के पास नज़र आ रहा है। जडेजा को मिनी ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा रिकमेंड करूँगा फिलहाल सिनेरियो के बेसिस पे। बट यहाँ पे जो दिक्कत ये है कि जो बांग्लादेश की टीम में जो देखोगे तो टॉप थ्री में तीन लेफ्ट, टॉप थ्री फोर में तीन लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, शैंटो, शकीब और एक है तंजीद। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर को थोड़ा ईजिली खेल सकते हैं वो बैट्समैन भी, तो हो सकता है कि इनके ऊपर भी थोड़े कट हो सकते हैं। बुमराह के बारे में अगर बात किया है तो यहाँ पे बुमराह को टीम में ज़रूर लेके जा सकते हो, बट हाँ एक प्रैक्टिस मैच में दुबे ने दो विकेट लिए थे यहाँ पे बांग्लादेश के अगेंस्ट।
बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे अक्षर पटेल अच्छा कर ही रहा है। बाकी पावर प्ले में भी अक्षर पटेल बॉलिंग कर लेता है, नई बॉल के साथ, पुरानी बॉल के साथ मिडिल ओवर में कर लेता है, तो एक एक्स्ट्रा क्वालिटी है जडेजा के कंपैरिजन में। बाकी बुमराह तो भाई मिस नहीं कर सकते, world class bowler, last match last match हमने वाइस कैप्टन भी किया था और वाइस कैप्टन कर सकते हो, बहुत अच्छा ऑप्शन है। और एक करोड़ मतलब मतलब ये लगा लो कि हमारे एक दो चेंजेस की वजह से हमारा एक करोड़ मिस हो गया था, वो आपको मैंने बताया भी था। अगर हमारा गुरबाज की जगह अर्शदीप होता तो हमारे रैंक तीन आ गई थी बाईस लाख में, तो आप वो मैंने आपको प्रूफ भी दिखाया था, जाके चेकआउट कर लेना। इसलिए बोलता हूँ कि आपको मैं आगे दिखाऊंगा कि कौन से ऐप पे कैसे ग्रैंड लीग खेलनी है। बाकी कुलदीप यादव को मिस नहीं करने वाला, इन कंडीशंस पे कुलदीप डेंजरस रहेगा और लेफ्ट आर्म चाइनामैन बॉलर है। और सबसे खास बात है चार ओवर कंफर्म करेगा, इसको फ़र्क नहीं पड़ता चाहे राइट हैंड बैट्समैन है चाहे लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, तो इसलिए चार ओवर कंफर्म है कुलदीप के। बाकी अक्षर अर्शदीप अच्छा कर ही रहा है इस वर्ल्ड कप में, देखोगे तो आई थिंक दस विकेट निकाल चुका है चार मैच में, और बॉलिंग अच्छी कर रहा है, पावर प्ले में विकेट निकाल के दे रहा है, डेथ ओवर्स में भी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, टीम में जरूर लेकर जाना है इंडिया के बॉलर्स को। अब डेथ ओवर से पंद्रह से बीस ओवर के बीच बुमराह, अर्शदीप और सिराज को खिलाएंगे, तो सिराज की जगह पांड्या डेथ ओवर से बॉलिंग करने वाला है। बाकी इसके अलावा यहाँ पे बेंच में मोहम्मद सिराज चांस कम है क्योंकि सिराज ने कुछ खास किया नहीं। न्यूयॉर्क जैसी पिच जहाँ पे हर कोई विकेट लूट रहा था, वहाँ पे सिराज ने सिर्फ तीन मैच में एक विकेट निकाला। सिर्फ श्रीलंका के अगेंस्ट ही सिराज का परफॉर्मेंस अच्छा रहता है लास्ट कुछ साल में। बाकी जायसवाल ओपन कराएगी तो दुबे को बाहर करना पड़ेगा उस सिनेरियो में, फिर विराट कोहली फर्स्ट डाउन आएगा। बाकी है संजू सैमसन, ठीक है, देखते हैं टीम मिडल ऑर्डर में अगर दुबे की जगह डालना है, विराट कोहली से ओपन करवाना ही है तो फिर सैमसन को भी ला सकते हैं। तो ये दो ऑप्शन इंडिया के पास खुल जाते हैं। बट सैमसन ने भी प्रैक्टिस मैच है बांग्लादेश के अगेंस्ट सिर्फ एक रन किया था। युजवेंद्र चहल के बारे में अगर बात की जाए तो चांस बहुत कम हो जाता है क्योंकि ऑलरेडी इंडिया के पास तीन क्वालिटी स्पिनर था, जडेजा, अक्षर, कुलदीप, तो चहल के तो ना के बराबर चांस है, बाहर ही बैठना पड़ेगा। बाकी वर्ल्ड आईपीएल भी इस साल इतना अच्छा नहीं किया तो चहल का। बाकी ये रिजर्व प्लेयर है, ये आईपीएल के परफॉर्मेंस है, इनमें से अगर कोई इंजर्ड होगा तो इनमें से किसी एक की एंट्री हो सकती है। बाकी मैं हमेशा से कहता था कि रिंकू को प्रेफर करना चाहिए दुबे से ऊपर। इंपॉर्टेंट बोलो तो क्योंकि रिंकू ने प्रेशर सिचुएशन में परफॉर्मेंस करके दी हुई है पास्ट में इंडिया के लिए। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो टॉप फोर तो इंपॉर्टेंट रहेगी। बाकी पांड्या है, जडेजा अक्षर में थोड़ा कंफ्यूज रहेगा, बट अगर प्रेफर करना है तो अक्षर को ज़्यादा प्रेफर करना। बाकी ये बॉलर तो उन तीन में से किसी को मिस मत करना। कैप्टन और कैप्टन देखो इंडिया की टीम से एक तो पांड्या, बुमराह, ये प्लेयर बहुत अच्छे ऑप्शन, और तीसरा अर्शदीप। बांग्लादेश अगर देखें तो यहाँ पे एक दो जीती, मतलब तीन मैच जीती है, दो हारी है, एक श्रीलंका से जीती, एक नेपाल से जीती थी। बाकी अगर बात की जाए तो रिसेंट अगर बात की जाए तो बांग्लादेश का जो नेपाल के साथ जो मैच रहा था वो भी काफ़ी टक्कर का रहा था। और पॉसिबल प्लेइंग इलेवन वर्ल्ड कप से जस्ट पहले इनकी तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज़ भी हुई थी यूएसए के साथ, उसमें ये सीरीज़ हार गए थे दो मैच इसमें। तो ये टीम उतनी अच्छी फॉर्म में वैसे है नहीं। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो इसमें है तंजीद हसन जो लास्ट अभी वर्ल्ड कप हुआ था फिफ्टी ओवर्स का, उसमें इंडिया अगेंस्ट फिफ्टी प्लस स्कोर किया था, बट ये वर्ल्ड कप थोड़ा बेकार गया है। अभी बांग्लादेश जिम्बाब्वे के अगेंस्ट टी ट्वेंटी सीरीज़ भी रही थी, उसमें अच्छी फॉर्म में जरूर था, पर ये वर्ल्ड कप है, बड़ा इवेंट है, तो ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे है लिटन दास, तो यार श्रीलंका अगेंस्ट तो ठीक ठाक परफॉर्म कर दिया, बाकी उतनी कंसिस्टेंसी नहीं है इसकी। लास्ट पंद्रह इनिंग भी उठा के देखोगे तो आपको आई थिंक फिफ्टी भी नहीं दिखेगी। तो वैसे आउट ऑफ फॉर्म है, प्लस विकेट कीपिंग से आपको एक आधा कैचिंग स्टंपिंग का पॉइंट जरूर दे सकता है, बट मैं ग्रैंड लीग के लिए ही रिकमेंड करूँगा इनको। शैंटो भी इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं, ये प्लेयर इनके लिए लास्ट दो साल से कंसिस्टेंट परफॉर्म कर रहा था, इसलिए इसको कैप्टनसी भी दी गई थी, बट ये भी सडनली आउट ऑफ फॉर्म आया। बट लास्ट वाले मैच में इसने ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट एक बहुत अच्छी इनिंग खेली फोर्टी वन रन की। शकीब लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, left arm orthodox spin bowler है, एवरेज फॉर्म रही थी और बेस्ट ऑलराउंडर टीम का। अगर इनकी टीम को जीतना या फिर इंडिया को थोड़ा टक्कर देना है तो शाकिब का चलना बहुत ज़रूरी है। कैप्ट बट शकीब की भी बैटिंग उतनी अच्छी चल नहीं रही है, वो भी सरप्राइजिंगली बोलो तो थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर दिया यहाँ पे उनके अगेंस्ट, नीदरलैंड के अगेंस्ट। अदरवाइज उतनी अच्छी बैटिंग से फॉर्म में भी नहीं है शाकिब लास्ट कुछ टाइम से। और बॉलिंग से भी देखोगे तो इस वर्ल्ड कप में सिर्फ दो ही विकेट मिल पाए हैं। बाकी एज अ प्लेयर टीम में जरूर लेके जाएंगे, और अगर इनकी टीम से किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करना तो फिर शाकिब भी एक अच्छा ऑप्शन है। हृदय अच्छा ऑप्शन है, बड़ी टीम से अगेंस्ट परफॉर्म करना जानता है और अच्छा कर भी रहा है, तो ट्रस्ट कर सकते हो थोड़ा बहुत। बाकी ये काफ़ी टाइम से अच्छा कर ही रहा है, एक डेढ़ साल से तो। महमूदुल्लाह इनकी टीम का क्राइसिस मैन है, मतलब ये बंदा ऐसा जब भी टीम फंसती है ये बंदा ज़रूर निकाल के देता है मोस्टली टाइम। आप इसको चाहे वर्ल्ड कप उठा के देख लो, चाहे अभी रिसेंटली उठा के देख लो जो श्रीलंका बांग्लादेश का मैच हुआ था, तो ये बंदा फंसी हुई सिचुएशन में टीम को संभाल भी लेता है, वहाँ से निकाल भी लेता है और ज़रूरत पड़ने पे ऑफ स्पिन बॉलिंग भी कर लेता है। अगर मेहंदी के साथ टीम नहीं जाती है तो इंडिया के पास पंत और दुबे जैसे लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और अक्षर जडेजा, चार चार लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, तो हो सकता है कि महमूदुल्लाह आपको कुछ एक आधा ओवर बॉलिंग करते हुए भी नजर आ जाए। <clears throat> तो ये गेम चेंजर ऑप्शन हो सकता है इस मैच में। मेहंदी हसन को खिलाया लास्ट मैच में, हेड और वार्नर के लिए खिलाया था, बट चार ओवर पूरे बॉलिंग करी, रन भले ही ना दिए, सिर्फ बाईस रन दिए थे पर विकेट नहीं निकाल पाया था। अब देखते टीम इसको प्रेफर कर दिया है जेकर अली को, क्योंकि जेकर अली का भी कुछ खास सीजन गया नहीं है वर्ल्ड कप का, बट मेहंदी हसन एक आपको एक ऑलराउंडर मिल सकता है एक्स्ट्रा। रिशाद ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी लास्ट वाले मैच में, ऑस्ट्रेलिया के सिर्फ दो ही विकेट करे और दोनों दोनों प्लेयर जो आउट किए वो रिशाद ने ही करे थे। और सरप्राइज पे क्या है, लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्म किया, टीम में कंसीडर कर सकते हो रिशाद हुसैन को। और इंडिया पहले बॉलिंग करे तो बैटिंग करे तो सिनेरियो में ज़रूर लेके जाना रिशाद को, इंपॉर्टेंट बनने वाला है। ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है, इसने चालीस पचास रन भी किए थे एक बार श्रीलंका के साथ। और थोड़ा इसका जो दिनेश कार्तिक ने ही बोला है कि मुझे रिशाद हुसैन की बॉलिंग बहुत पसंद आई, तो डेफिनेटली क्वालिटी है बंदे में। और तस्कीन अच्छा कर सकता है, तस्कीन के बाद एक्स्ट्रा पेस है, एक्स्ट्रा बाउंस है और head hit the deck hard वाला बॉलर है, पटक के मारता है बॉल को, इसके बाद एक्स्ट्रा पेस रहती है। तो और ये थोड़ा बहुत पावर हिटिंग भी करना जानता है, लास्ट में एक आधा छक्का लगा भी लेता कभी आके। और शकीब जो है वो अच्छी बॉलिंग कर रहा है, तंजीब साकिब जो राइट आर्म फास्ट बॉलर है, वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है अभी तक। निकाल चुका है अभी तक नौ विकेट्स पाँच मैच में, और चार विकेट नेपाल के अगेंस्ट निकालते, तीन विकेट अफ्रीका के अगेंस्ट निकाले थे। तो इसके बाद एक्स्ट्रा पेस है और सबसे खास बात है ये पावर प्ले में तो बॉलिंग कर ही लेता है अच्छी, डेथ ओवर्स का भी अच्छा बॉलर है, यॉर्कर वगैरह अच्छी एग्जीक्यूट करता है, यंग बॉलर है, टैलेंटेड बॉलर है, एग्रेशन भी है बंदे के अंदर।
अच्छा कर रहा है। फिर इनका सबसे एक्सपीरियंस बॉलर, अगर पिच पे थोड़ी सी स्लोनेस होगी ना, समझ जाना फिज को मारना बहुत मुश्किल आएगा। और जहाँ पे पाटा पिच मिल गई, मतलब जहाँ पे पिच फ्लैट है, तो वहाँ पे फिर इसकी पिटाई दबा के होती है। बट जहाँ पे पिच पे हल्की सी रुक के बॉल आ रही है और या फिर फंस के बॉल आ रही है, तो मुझे लगता है कि उस पिच के लिए बहुत डेंजरस बैट्समैन बॉलर बन जाता है फिर यहाँ पे रहमान, और खासकर से जब टीम पहले बॉलिंग कर रही है। डेथ ओवर से पंद्रह से बीस ओवर के बीच में रहमान, तंजीम शाकिब और तास्किन बॉलिंग करेंगे। बेंच में यहाँ पे जेकर अली, बांग्लादेश प्रीमियर लीग इसका अच्छा गया था, बट वर्ल्ड कप अभी तक कुछ खास गया नहीं। सरकार एक मैच में फ्लॉप रहा, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, फास्ट बॉलर है। बाकी यहाँ पे अकील हुसैन, अकील सॉरी अकील नहीं है वो Afif Hossain, left hand batsman, off spin bowler, एक टाइम ये रेगुलर टीम का प्लेयर हुआ करता था, बट अभी नहीं। शोरफुल इस्लाम मुझे लगता है कि टीम प्रेफर करेगी नहीं, क्योंकि ऑलरेडी तंजीम शाकिब अच्छा कर ही रहा है। ये भी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर अच्छा है, पावर प्ले में अच्छा कंट्रोल है इसके पास, डेथ ओवर से, बट टीम जगह दे नहीं रही अभी। Tanveer Islam left arm orthodox और यहाँ पे हसन महमूद फास्ट बॉलर है। इंपॉर्टेंट देखो बैट्समैन के मैं किसी ट्रस्ट कर नहीं रहा, शाकिब को मैं एज एन ऑलराउंडर ट्रस्ट करके जा रहा हूँ, थोड़ा जो ट्रस्ट कर सकता हूँ बैटिंग में महमूदुल्लाह पे है थोड़ा बहुत। इसके अलावा देखोगे तो यहाँ पे बॉलिंग में रिशाद है और रहमान है, तस्कीन और शाकिब का स्पेस है, बट मुझे लगता है इंडिया के बैट्समैन को इतना फ़र्क पड़ने वाला है नहीं पेस से। फिर भी तस्कीन के पास थोड़ा एक्सपीरियंस जरूर है, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से खेल रहा है। फिलहाल आपको स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग के मैं चार दस टीम देने वाला हूँ। सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं है अगर आप सेम टीम के किसी भी ऐप पे जा सकते हो। मेरे इन्वेस्टमेंट Vision11 ऐप पे रहेगी, चार साल से ऊपर हो गए खेलते हुए, अच्छी खासी अर्निंग और विनिंग करिए। आप इस ऐप में खेल के अच्छी खासी अर्निंग और विनिंग कर सकते हो। हमारी तरह इस ऐप का लिंक आप Telegram channel ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहेगा, doctor D O C T O R. Doctor डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा। दूसरा हमारे Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। मेरे रेफर कोड का यूज जरूर कर लें साइन अप करते हैं जैसे आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पॉइंट। अभी आपको ड्रीम ऐप की टीम दूंगा, फिर यहाँ पे मैं टेन प्लस वन की दूंगा, फिर आपको मैं दूंगा सेवन प्लस फोर। देखो यहाँ पे ड्रीम ऐप की जो टीम रहेगी, मैंने यहाँ पे लिया पंत को, लिटन पे ट्रस्ट नहीं है, फॉर्म भी अच्छी नहीं है। एस यादव है, विराट कोहली है, रोहित है। बाकी अगर देखा जाए तो अब इनके बैट्समैन पर ट्रस्ट करने सारे mini grand league grand league में ही रिकमेंड करूँगा। लीटन और यहाँ पे तंजीद हसन ने लास्ट टाइम फिफ्टी की थी इंडिया अगेंस्ट आईसीसी इवेंट में। शकीब अल हसन है, पांड्या है, अक्षर को मैं जडेजा से ऊपर प्रेफर कर रहा हूँ और थोड़ा ट्रस्ट कर सकते हो तो महमूदुल्लाह पे कर सकते हो। रिशाद के साथ जा रहा हूँ, अच्छा कंट्रोल है बॉलिंग में। मेहंदी हसन ग्रैंड लीग, बाकी बुमराह है, अर्शदीप है, यहाँ पे मैंने कुलदीप को लिया है। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे बांग्लादेश की, तो इस सिनेरियो में शायद मैं यहाँ पे रोहित या किसी एक को ड्रॉप करके या फिर मैं किसी एक को अक्षर को या फिर किसी एक को ड्रॉप करके मुस्तफ़िजुर के साथ भी जा सकता हूँ, क्योंकि इंडिया का जो रिकॉर्ड है लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है। कैप्टन जो रहेगा बुमराह है, वाइस कैप्टन पांड्या, आप रिवर्स भी कर सकते हो और एक अच्छा ऑप्शन है Shakib Al Hasan, world one of the best allrounder. Arshdeep है, बैट्समैन मैं थोड़ा ट्रस्ट नहीं कर रहा, विकेट कीपिंग में पंत पे कर सकते हो क्योंकि बैटिंग है इसको कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी मिल रहे हैं। थोड़ा रिस्क ले सकते हो तो कुलदीप एक गेम चेंजर हो सकता है इस पिच पे।
और ग्रैंड लीग की टीम के बारे में अगर बात करें तो आगे फिलहाल टेन प्लस कॉम्बिनेशन मेरी टीम सेम रहेगी और मैं ड्रीम ऐप को टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन इसीलिए बोलता हूँ, सेम टीम कॉम्बिनेशन है, नाइन्टी परसेंट इन्वेस्टमेंट रहेगी, टेन प्लस यहाँ रहेगी। बट आपको ग्रैंड लीग के बारे में बताऊँ, देखो सब ऐप में आपको यहाँ पे टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में एक करोड़ का फर्स्ट प्राइज मिलता है, बट यहाँ पे आपको मिल रहा है सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में। लास्ट मैच में इसी कॉम्बिनेशन में बाईस लाख में हमारी रैंक ऑलमोस्ट थ्री आ गई थी, अगर हमारा अर्शदीप की जगह अर्शदीप होता गुरबाज की जगह। तो आप देख सकते हो एक करोड़ जीतना बहुत आसान है। आपके तीन बैट्समैन हमेशा फिक्स रहेंगे, तीन बॉलर में हमेशा फिक्स रहेंगे, बस आपको एक विकेट कीपर फिक्स रहेगा ऑलराउंडर में और एक आधा प्लेयर ऊपर नीचे करना है। और कैप्टन कैप्टन से आपका गलती से ठीक हो गया तो आप एक करोड़ जीत सकते हो, लोगों का ध्यान नहीं है। आप यहाँ पे तीस टीम तक डाल सकते हो, मैं बोलूँगा कि डालो अगर आपके पास अच्छा अमाउंट है, ज़रूर निकल सकता है। और ग्रैंड लीग में यहाँ पे एक करोड़ प्राइस जीतना बहुत ईजी आपके लिए हो सकता है, तो ज़रूर खेलना। बट फिलहाल सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन की टीम मैंने आपके लिए ये क्रिएट करी है। ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम वन हो जाएगी आपके लिए, ये ग्रैंड लीग की टीम टू रहेगी यहाँ की, ये यहाँ की ग्रैंड लीग की टीम थ्री रहेगी, ये टीम फोर हो जाएगी। बाकी ड्रीम ऐप की ग्रैंड लीग की टीम वन ये रहेगी। यहाँ पे मैंने टीम वन जो सोच के बनाई ग्रैंड लीग की सोच के बनाई कि इंडिया पहले बॉलिंग करती है और मैच को वन साइड विन करती है। ये टीम मैंने जो सोच के बनाई है ग्रैंड लीग की सोच के बनाई कि बांग्लादेश पहले, वैसे पॉसिबल तो इतना मुझे लगता नहीं होगा, बट फिर भी सोच लो कि फैंटेसी कुछ भी हो सकता है क्रिकेट में, बांग्लादेश इंडिया को डोमिनेट करके हराती है। बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे इंडिया पहले बैटिंग करती है और इंडिया के दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन चलते हैं, अच्छा स्कोर करते हैं। फिर यहाँ पे मैंने सोचा है कि इंडिया के बॉलर डोमिनेट करते हैं पहले बॉलिंग करते हुए। फिर यहाँ पे मैंने सोचा कि पांड्या और पंत कुछ अच्छा परफॉर्म करके जाएंगे और थोड़ा बॉलिंग डोमिनेट मैच होगा, थोड़ा लो स्कोरिंग। बाकी जो फाइनल टीम रहेगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के, मैं वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आपको अपडेट कर ही दूंगा। और Telegram channel ध्यान से ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट मिल ही जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे Telegram channel ओपन हो जाएगा, देन इसको ज्वाइन कर। मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय। बाकी Giveaway में पार्टिसिपेट जरूर कर लेना।